सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और उसके बाद इस लाल सस्क्राइब बटन को दबाएं घंटे को भी दबाएं ताकि आप वीडियो हमारी सबसे पहले देख पाएं जो की बिल्कुल फिरी है उसके बाद आप कमेंट करना हमें बिल्कुल भी न भूलें इस तरह से आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी देखिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पैजामी के पॉंचे का एक नया डिजान बनाने वाली हूं तो चलिए शुरू करते हैं कि देखिए हमने दो इच का वुकरम लिया है और हम इसे इस तरीके से कपड़े में फोल्ट करके यहां से सिलाई लगाएंगे इस तरीके से तो देखिए हमने शिलाई लगा ली है अब हम या पे धाई इंच पे इस तरीके से निशान लगाएंगे पूरे में इस तरीके से निशान धाई इंच पे लगाते जाएंगे इस तरीके से तो देखिए हमने पूरे में निसान लगा लिये हैं अब हम यहां से इस तरीके से सिलाई लगाएंगे पूरे में इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे और सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से डिजाइन बनाएंगे यहां से पूरे में इस तरीके से डिजान बनाते जाएंगे और इसमें इस तरीके से सिलाई लगाएंगे इस तरीके से पूरे में सिलाई लगाते जाएंगे अब हम फिर से निसान लगाएंगे, इस तरीके से पहले हमने इस पार लगाये थे, अब हम उस पार से निसान लगाएंगे, और निसान लगाने के बार इसी पर हम सिलाई लगाएंगे, अब हम इसी पर जहां से हमने निसान लगाये थे, हुआई से अब सिलाई लगाएंगे, इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे तो देखिए हमने यहाँ पर भी हमने सिलाई लगा लिए है अब हम यहाँ पर इस तरीके से डिजाइन बनाएंगे तरीके से यहाँ से सीधी सिलाई करेंगे और फिर इस तरीके से डिजाइन बनाएंगे और ऐसे हम उस पार भी डिजाइन बनाएंगे यहाँ पर सीधी सिलाई लाएंगे और ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे पूरे में देखिए हमने इस तरीके से डिजाइन बना ली है अब हम उस पार भी डिजाइन बनाएंगे इसी तरीके से हम पूरे में डिजाइन बनाते जाएंगे यहां से इस तरीके से अब हम यहां पर भी डिजाइन बनाएंगे इस तरीके से इस तरीके से हम सिलाई घुमाते जाएंगे और सिलाई इस तरीके से लगाते जाएंगे ऐसे ही हमें सिलाई लगानी है यहां से इस तरीके से सीधी सिलाई लगाएंगे फिर इस तरीके से डिजाइन बनाएंगे इसी तरीके से हम पूरे में डिजाइन बनाएंगे यहां से सीधी से लाई लगाएंगे तो देखिए इस तरीके से हमारी पहुचे की डिजाइन तयार है देखिए कितनी सुन्दर लग रही है और ऐसे ही हमने दूसरे पहुचे की भी डिजाइन तयार करी है तो उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया है पसंद आया है तो लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब करें